सब्सक्राइब कीजिए टोटल Nya Gyan चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, टोटल Nya Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे मेरे पास एक Smart watch आया है जिसका मॉडल यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों T500। तो दोस्तों इसमें आपको क्या हो रहा है प्रॉब्लम, बहुत सारे लोगों को ये कनेक्ट करने नहीं आ रहा है, जिसके वजह से दोस्तों ये कई लोग इसे बाई भी नहीं करते हैं। और बहुत सारे यूट्यूब वीडियोज़ में आप देखे होंगे दोस्तों कोई भी कनेक्ट करके सही से बता नहीं रहा है। लेकिन दोस्तों मैं इसी मॉडल का या फिर किसी भी किसी भी तरह का मॉडल दोस्तों हो, आपको आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फटाफट से मैं आपको बता देता हूँ ये कैसे होगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको आपके फ़ोन में ही Smart watch में ही एक क्यूआर कोड दिया हुआ रहता है, जिसको स्कैन करके आप अपने फ़ोन में वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जिससे ये स्मार्टफोन कनेक्ट होता है। तो चलिए मैं सबसे पहले आपको क्यूआर कोड यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ कहाँ पे रहता है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको गूगल सर्च कर लेना है। यहाँ पे आपको साइड में एक स्कैनर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे दोस्तों आप क्लिक कर दीजिएगा। गूगल के एंड्रॉयड मोबाइल में दोस्तों आसानी से दिख सकता है, या फिर दोस्तों आईफोन में भी स्कैन करने का फीचर दिया होता है। तो दोस्तों एंड्रॉयड मोबाइल में मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। और यहाँ पे दोस्तों आपके फ़ोन में ही यहाँ पे एक स्कैनर दिया हुआ होगा। तो दोस्तों आपको फ़ोन से या फिर आपका Smart watch में जो कुछ स्पेसिफिकेशन कार्ड्स देते हैं उसमें भी स्कैनर रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप स्कैन कर सकते हैं और इससे दोस्तों आपको यहाँ पे देख सकते हैं एक लिंक ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लिंक एक ओपन हो गया दोस्तों, इससे आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे इस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ आपको आईओएस के लिए भी एप्लीकेशन दिया हुआ होगा, एंड्रॉयड के लिए भी, और डायरेक्ट प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को आसानी से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, फिट प्रो ऐप के नाम से है यहाँ पे। तो दोस्तों आपका जो जिस तरह का भी Smart watch हो वो उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेगा। अब दोस्तों कनेक्ट करने के लिए आपको सिंपल यहाँ नीचे आ जाना है अपने फ़ोन को, अपना जो android phones है देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे सेकेंड नंबर पे दिया हुआ है, यहाँ पे सेट, सेट के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों जो ऊपर लाइनिंग दिया हुआ हुआ है ग्रीन कलर का, इसमें कुछ लिखा हुआ है कनेक्ट करने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्कैन करने के लिए या फिर डायरेक्ट वॉच का ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉच पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कनेक्ट होने स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों कनेक्ट कंप्लीट हो चुका है, आपका Smart watch भी ऑटोमेटिक ऑन हो गया, यहाँ पे दोस्तों कनेक्ट हो गया। अब दोस्तों इस फ़ोन पे एक कॉल करके मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही आप इसे करेंगे दोस्तों पेयर हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। सबसे पहले मैं आपको इस फ़ोन से, Smart watch से इस फ़ोन का कैमरा ओपन करके आपको दिखाता हूँ दोस्तों, जिससे आपको पता चल जाएगा कि हमारा जो है मोबाइल फ़ोन कनेक्ट हुआ कि नहीं, Smart watch कनेक्ट हुआ कि नहीं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। सबसे पहले मैं यहाँ पे कैमरा को ओपन कर लेता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों जैसे ही कैमरा पे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे कैमरा ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और दोस्तों ये फिट प्रो के ऐप से ही ओपन होगा।
इसमें देख सकते हैं स्टार्ट पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारा जो है फ़ोटो थ्री तीन सेकंड का टाइमर लेगा और यहाँ पे फ़ोटो क्लिक हो जाएगी दोस्तों। तो ये बहुत ही मज़ा आएगा दोस्तों आपको इस स्मार्ट को यूज करने में, स्मार्टफोन को यूज करने में। अगर आपका फ़ोन ब्लूटूथ से कनेक्ट होगा ईयरफोन से दोस्तों, कॉल अपने आप स्मार्ट वॉच से ही रिसीव कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कोई कॉल आया तो आपके स्मार्ट वॉच पे इस टाइप का आपको कॉल आएगा। तो मैं अपने फ़ोन से करके दिखा रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Rupe boss.